Students, this is video number 38 of kinematics और हमारा आधा पार्ट रह गया था उसके डेरिवेशन का केस टू की, इसीलिए मैंने नंबर टू भी लिख दिया यहाँ पे कि ये उसी केस टू का सेकंड वीडियो है। ठीक है, तो इसको हम कंटिन्यू करते हैं। अब देखो, हमने उसकी अब निकालनी है मैक्सिमम हाइट। तो मैक्सिमम हाइट निकालने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, आप ध्यान देना जरा। मैक्सिमम हाइट की क्या प्रॉपर्टी होती है मैं आपको बताता हूँ, ध्यान देना प्लीज़, इंटरेस्टिंग है, कुछ और भी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी, तभी मैंने इसके लिए सेकंड वीडियो बनाया। जब हम मैक्सिमम हाइट पे पहुंचते हैं ना, मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था वेलोसिटीज़ के बारे में, यहाँ पे आके हमारी वेलोसिटी बिल्कुल हॉरिजॉन्टल हो गई, बाकी हर जगह एंगल है, टेढ़ी है, तो टेढ़ी है तो दो कंपोनेंट बनेंगे। यहां बनाने लगा तो कुछ नहीं बनेगा क्योंकि इसका तो सिर्फ we x ही आएगा, वी वाई कितना होगा, जीरो। इसलिए मैक्सिमम हाइट की डेरिवेशन में हम ये कॉन्सेप्ट यूज कर देते हैं। क्या कॉन्सेप्ट यूज करते हैं कि एट मैक्सिमम हाइट, क्या एट मैक्सिमम हाइट आपका, जो एट मैक्सिमम हाइट आपकी जो वेलोसिटी है वी वाई वो जीरो होगी। इसलिए हम अगर यूज करें कौन सी equation, v square minus u square equal to twice A S, तो ध्यान देना जरा कैसे करेंगे। V y square minus u y square, क्योंकि मैक्सिमम हाइट के लिए मैं वी वाई का कॉन्सेप्ट यूज करने वाला हूं, इंटू एच मैक्स, यही मैं एच निकालने वाला हूं जिसको एच एम लिखेंगे हम, ठीक है, ये एच एम निकालना है हमने, फाइन। अब देखना जरा, एच एम निकालने के लिए सबसे पहले ये जीरो हो गया, यू वाई मुझे पहले से मालूम है, इनिशियल वेलोसिटी की बात हो रही है, तो ये आएगा u square sine square theta, क्योंकि u y u sine theta है, equal to two minus g और एच एम। तो एच एम किसके बराबर आ गया, सामने सामने दिखाई दिया क्या बना, माइनस माइनस तो कैंसिल हो गया, आंसर आ गया you square, लिख देता हूं आपको, एच एम आ गया u square sine square theta, दोबारा लिख देता हूं, आपका आ गया H M equal to u square sine square theta upon two g, ठीक है, याद रख लो। अच्छा, कई बार इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आप ध्यान देना, चलो बाद में बात करेंगे वो। यू, मैं क्या बता रहा था, u y square, u y square लिख सकता हूं अपॉन टू जी, ऐसे भी लिख सकते हैं, फाइन, आपकी मर्जी है जैसे मर्जी लिखो, फाइन। अब देखो, अब निकालना है टाइम ऑफ फ्लाइट। अब टाइम ऑफ फ्लाइट में क्या यूज करेंगे, टाइम ऑफ फ्लाइट में यूज करना पड़ेगा आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट क्या, मैं बताता हूं, इसमें भी एक कॉन्सेप्ट यूज होता है पहले, कि इतनी बात आपने याद रखनी है कि इसको जितना चढ़ने में टाइम लगता है ना, उतना ही इसको उतरने में टाइम लगता है। मतलब यहां तक पहुंचने में जितना टाइम लगेगा, आगे जाने में भी उतना ही टाइम लगेगा। फिर से मैं वही कॉन्सेप्ट यूज करूंगा, कौन सा वाला, कौन सा वाला कॉन्सेप्ट यूज करूंगा, टाइम ऑफ फ्लाइट यूज करने के लिए मैं इसका कॉन्सेप्ट यूज करूंगा। मैं दो कॉन्सेप्ट यूज कर सकता हूं। मैं अगर, अगर देखूं मैं उससे एक मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट यहां से भी निकाल सकता हूं, मैं बताता हूं आपको। S is equal to U T plus half A T square, मैं दोनों से आपको बता दूंगा, टाइम भी है हमारे पास इस, इस वीडियो को समझने के लिए। ये हमारा फॉर्मूला है। टोटल डिस्प्लेसमेंट, पहली बात यह कि total displacement, time of flight निकालना ना, टाइम ऑफ फ्लाइट को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, कैपिटल टी से, कि टोटल इसको कितना टाइम लगा पूरा शुरुआत से लेके एंड तक, ठीक है, उसको कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि T will be replaced by capital T, small T will be replaced by capital T. S क्या है, एस बड़ा इंटरेस्टिंग है, पूरी टाइम ऑफ फ्लाइट में उसकी नेट डिस्प्लेसमेंट कितनी है, जीरो। ग्राउंड से चला था, ग्राउंड पे पहुंच गया, तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या आई, जीरो, ठीक है। लेकिन फिर से मैं गड़बड़ कर रहा हूं, ये S, S, S Y zero है, तो एस वाई, इसको पहले वाई की लैंग्वेज में लिखो, S Y equal to U Y T ऐसा, ठीक है, plus one by two minus G T square लिखा। एस वाई जीरो लिख दिया मैंने, आपको समझ आना चाहिए। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट इसकी यानी हॉरिजॉन्टल है, ये है हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल कितनी है, जीरो, तो वर्टिकल एस वाई कितना, जीरो, यू वाई आपको आता है U sine theta into T, ठीक है, और, और ये आ गया, ये आ गया minus G T square upon two, G T square upon two. तो यहां से आपको कैपिटल टी की वैल्यू निकालनी है, तो कैपिटल टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आएगी two sine, two U sine theta, T cancel हो गया एक, टी कॉमन आएगा ना दोनों में से, तो टी कॉमन आएगा तो टी कैंसिल हो गया, तो इसलिए बड़ा सिंपल हो गया, ये आपका सिंपल बन गया। मैं यहां लिखता हूं, आप ध्यान देना, U sine theta equal to, U sine theta equal to G T upon two. तो बड़ा सिंपल आंसर आ गया, क्या टी का आंसर क्या आ गया, two U sine theta upon G, two U sine theta upon G. तो कैपिटल टी का आंसर आ गया two U sine theta upon G, ये भी बन गया। तीसरी डेरिवेशन मैंने क्या बोला था, कौन सी है, हॉरिजॉन्टल रेंज, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था ये वाला मैं दूसरे मेथड से भी करवाऊंगा। दूसरे मेथड में पता क्या कहता है वो मैं बताता हूं आपको। दूसरे मेथड में आपने एग्जाम में दोनों मेथड नहीं लगाने, आपकी मर्जी है जो मर्जी लगाओ। हाईएस्ट पॉइंट पे पहले मैंने आपको बताया वी वाई जीरो होता है, वी नहीं जीरो होता बोल देना, वी वाई जीरो होता है, we x तो है, वी वाई जीरो होता है। वही कॉन्सेप्ट यूज करूंगा, टाइम निकाल लूंगा। V is equal to U plus A T, कितना टाइम निकालूँगा, इधर से इधर तक का, पूरी टाइम ऑफ फ्लाइट का नहीं, इधर से इधर तक का, ठीक है। और इधर से इधर ये टाइम जो इधर लगता है उतना ही टाइम इधर लगता है, इसको बोलते हैं टाइम ऑफ असेंट। लिख के रखना अपने पास, time of ascent is equal to time of descent, time of ascent is equal to time of descent. इसलिए टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट किसके बराबर होगा, two into time to reach maximum height, ऐसे आप लिख सकते हो टी मैक्स, ठीक है। लेकिन टी मैक्स मेंशन कर देना क्या होता है, T max time to reach maximum height. Time to reach maximum height के लिए मैं ये वाला फॉर्मूला यूज करूँगा, लेकिन वाई वाला, वाई डालो, वाई डालो, वाई डालो, डाला, V Y zero, maximum height पे वी वाई जीरो होता है। कुछ प्रॉपर्टीज है याद रखो, लेकिन कॉन्सेप्ट के साथ। Equal to u sine theta, कितना, equal to u sine theta minus g T. ज्यादा आसान है ये, उससे ज्यादा आसान है, ठीक है। तो यहाँ से आपको टी नहीं, ये टी नहीं बोलना, इसको टी एम मैक्स बोलना, क्योंकि हम मैक्सिमम अभी टी थोड़ा, टी तो होता है टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट, वो ट्वाइस करना है अभी, इसलिए वो टी आएगा यहाँ। तो टी मैक्स कितना आ जाएगा आपका, देखो सामने दिखाई दे रहा है, u sine theta upon g. तो बाद में आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वही आंसर आ जाएगा जो हमने निकाला था, ठीक है। हो गया ये भी। आगे आ गया, क्या बोला मैंने, हॉरिजॉन्टल रेंज। हॉरिजॉन्टल रेंज निकालने के लिए क्या कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, वही वाला। हॉरिजॉन्टल रेंज निकालने के लिए ये, ये, ये फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, देखना देखना देखना, S X is equal to U X T plus half A X T square, ये फॉर्मूला यूज करूँगा और बड़ी खुशी से इसको काट दूँगा क्योंकि ए एक्स जीरो है, टेंशन ही खत्म, ठीक है। तो क्या लिख दूँगा, S X is equal to, एक और गड़बड़ की मैंने, यहाँ कैपिटल टी लिखना चाहिए था क्योंकि टाइम कितना, total time of flight, total time of flight में उसने हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना कवर किया, हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कितनी थी, वर्टिकल कितनी थी, zero, total time of flight में, ठीक है। S X is equal to क्या आएगा, ठीक है, S x is equal to क्या आएगा, S x is equal to आएगा you x into T. तो you x into T क्या हो गया, you sine theta, अरे you cos theta into, अभी टी निकाला आपने, अभी टी निकाला कितना, two u sine theta upon g. इधर एक फॉर्मूला यूज होगा, क्या, क्या बन गया ये, you square, you square लिख दो पहले आप, you square और two sine theta cos theta दिखाई दे रहा है, दिख रहा है, two sine theta cos theta होता है साइन टू थीटा, बड़ा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखोगे आप, अपॉन जी। ये आ गया एस एक्स, और एस एक्स आपकी रेंज होती है कि टोटल उसने कितना डिस्टेंस कवर किया एंड तक। इंपॉर्टेंट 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 डेरिवेशन है, किसी भी हालत में कोई गड़बड़ ना हो, ये आपको बेस्ट तरीके से आनी चाहिए, this is very very important, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से आनी चाहिए। मैं फॉर्मूला लर्न करने के लिए आपको एक ट्रिक सिखाता हूँ जो मैं फॉलो करता था जब मैं स्टूडेंट था।
टी आर एच की डेरिवेशन अभी हमने की। Time of flight, horizontal range, sorry range, horizontal range भी बोलते हैं इसको, और मैक्सिमम हाइट, ठीक है। टी आर एच मैं लिखता हूँ, और इसको मैंने कैसे याद रखा है, तोता राम हलवाई, तोता राम हलवाई, ऐसे याद रखा है, ठीक है। अब आप देखो क्या करना है, ठीक है, क्या करना है मैं बताता हूं आपको। तीनों में ना, तीनों में एक चीज कॉमन है, पता क्या, यू भी है, साइन थीटा भी है और जी भी है। यू भी है, साइन थीटा भी है और जी भी है। यू भी है, साइन थीटा भी है, जी भी है। पहले वाले में, पहले वाले में कोई स्क्वायर नहीं, पहले वाले में कोई स्क्वायर नहीं, दूसरे वाले में एक स्क्वायर, तीसरे वाले में दोनों स्क्वायर, ठीक है। पहले वाले में कोई स्क्वायर नहीं है, दू-, दूसरे वाले में एक स्क्वायर है, तीसरे वाले में दो स्क्वायर हैं। फिर, फिर और, और फिर एक चीज और, टू, टू की बात, पहले वाले में पहले नंबर पे टू, दूसरे वाले में दूसरे नंबर पे टू, तीसरे वाले में तीसरे नंबर पे टू। बस ये हो गया फॉर्मूला तीनों। आपने जैसे मर्जी याद करना करो, मैंने ऐसे याद किया था, मैंने आपको सिखा दिया। अब आप बोलोगे सर हमें ये बात समझ नहीं आई, मैं बोलूंगा फॉर्मूला याद कर ले भाई। समझ आई बात? अगर आपको ये बात नहीं पता चली आप फॉर्मूले याद कर लो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। मैंने तोताराम हलवाई करके याद किए हैं, आप भी याद कर सकते हो। फिर मैं इन्हीं फॉर्मूलाज को एक और लैंग्वेज में लिख सकता हूँ, कोई पता नहीं होता एग्जाम में किस लैंग्वेज में आपको पूछ ले। U two U Y upon G, ये आ गया आपका। अच्छा देखो, ये इसको आप बोलोगे इसको कैसे लिखें रेंज को, मैं आपको बताता हूँ, इसमें, इसमें चीज़ बताता हूँ। इसको पहले मैं लिखूंगा you square, to भी डाल दूंगा, sine theta cos theta upon G. आप देख सकते हो इसी चीज़ को, इस चीज़ को मैं रेड में लिख रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है इसलिए, ठीक है। इसी चीज़ को मैं लिखता हूँ यहाँ ऊपर जाके, क्या ध्यान देना, पता क्या लिखूंगा, you square को मैं ऐसे लिखूंगा U sine theta U cos theta, लिख सकता हूं ना इसको, you square को क्या, U sine theta U cos theta, U sine theta U Y, U cos theta U X. तो ये फॉर्मूला ऐसे भी लिख सकते हैं, two U X U Y upon G. याद रखोगे प्लीज, इस लैंग्वेज में भी रेंज को लिखा जा सकता है, ठीक है। और तीसरा वाले को लिखूंगा मैं U Y square upon two G, ये मैंने पहले भी बता दिया था, ठीक है, U Y square upon two G, ठीक है। तो ये तीनों फार्मूलाज मैंने आपको तोताराम हलवाई करके याद भी करवा दी है, दूसरी उसकी फॉर्म भी बता दी you x you Y वाली, आपकी मर्जी है, आप शॉर्टकट में याद रखना है, जैसे आपको याद रखना है आप याद रखो, याद रखना आपकी हेडेक है, क्योंकि इसके बिना क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, ठीक है। और, अ, जो सिंपल वाले क्वेश्चन हैं वो सॉल्व नहीं होंगे, क्योंकि डिफिकल्ट वाले क्वेश्चन में ये फॉर्मूला भी यूज़ नहीं होते। मैं बताऊंगा आपको सब कुछ, don't worry, ठीक है। लेकिन ये डेरिवेशन है, इस तरह के फॉर्मूला याद करने हैं, ये सारी कहानी है, ठीक है। और उसके बाद एक और बात, कभी वेलोसिटीज़ पूछी जाएं तो उस तरह से कैसे वेलोसिटीज़ कैलकुलेट करने का सिंपल फंडा वही है, टाइम दे दिया जाएगा, v is equal to, U plus A T ठीक है? तो वी एक्स निकालना हो तो एक्स एक्स डाल दो वी वाई निकालना हो तो वाई वाई डाल दो, आपको वैल्यूज़ पता है, उसको निकाला जा सकता है। वी एक्स और वी वाई जब पता चल गए तो वी इक्वल टू क्या होता है? V X I plus V Y J ये कब है वेलोसिटी जब टाइम देगा वो, जितना टाइम मेंशन करेगा उसके टाइम की वेलोसिटी है ये, ठीक है? तो वो न्यूमेरिकल्स में हम करेंगे, आप टेंशन नहीं लेनी उसकी, मैं आपको सिखा दूँगा कि किस तरह से वेलोसिटीज़ भी कैलकुलेट की जाती हैं। This is very very important this is the start of the projectile most important topic ठीक है? इलेवंथ का मैं बोलूँगा कि this is one of the most important topics हैं जो Projectile Motion है। और ये दो डेरिवेशंस जो आपको करवाई हैं, ये बोर्ड में से एक में एक ना एक ज़रूर नजर आएगी, सेकंड के नजर आने की प्रोबेबिलिटी हाई है। Thank you very much.